कल नोटिफिकेशन जारी हो गया कि अनंत सिंह की जो सज़ा जो हुई थी उस पर उनकी विधायकी रद्द कर दी गई है।
हम्म।
अब तो निश्चित है कि उपचुनाव होना है, क्या आगे की रणनीति होगी? आप तो काफ़ी करीबी रहे हैं।
देखिए, माननीय विधायक जी का जो रणनीति है ना, वो मोकामा की जनता ही बनाती है। आज शुरू से आपने देखा होगा कि माननीय विधायक जी जब से चुनाव लड़ रहे हैं मोकामा विधानसभा क्षेत्र से, तब से जो है वहाँ की जनता उनको हर एक पाँच साल पर दुगुना वोट से जिताते रही है। और जब जब सरकार का इन, इन पर जब जब अत्याचार हुआ है, वहाँ की जनता जवाब दी है। आप देख ही रहे होंगे कि सोशल मीडिया पर मोकामा की जनता क्या-क्या बोल रही है। तो माननीय विधायक जी का चुनाव वहाँ मोकामा की जनता लड़ती है और पूरे बिहार की जनता उनके साथ रहती है। इसमें ज़्यादा बोलना क्या है हमें,
क्या कौन लड़ सकता है?
उनमें लड़ सकते हैं। माननीय विधायक जी के पास तीन एक्का है, तीन बेटा है उनका, उनकी पत्नी है, उनकी पत्नी अभी चुनाव लड़ेंगी, नीलम देवी जी चुनाव लड़ेंगी, उनके तीन बेटे हैं, अभी उम्र नहीं हुआ है, है ना। आप देखे हैं कि लालू जी को भी फंसा करके कैसे एम, स-, सब इन लोगों ने क्या-क्या किया सरकार ने, मगर कैसा उनका बेटा अभी सबको जवाब दे रहा है। अकेले जो है सो कि छक्का छोड़ाए हुए हैं, सबका पसीना सबका उतर रहा है। तो ऐसे ही विधायक जी के पास भी तीन एक्का है। परेशान ना हो विरोधी, विरोधी ज़्यादा होशियार ना बने। देखिएगा इनके तीन अनमोल रतन हैं, वो भी आएंगे और इन लोग का छक्का छुड़ा देंगे।
यानी ये, ये क्लियर हो गया कि अब नीलम देवी चुनाव लड़,
हाँ लड़ेंगी, उन्हीं के परिवार के लोग न लड़ेंगे और कौन लड़ेगा? जिसको विधायक जी बोलेंगे वही लड़ेंगे, वही है नीलम देवी जी लड़ेंगी और कोई नहीं।
अभी पार्टी की ओर से कुछ इस पर बातचीत हुई है?
पार्टी की ओर से बातचीत होना क्या है, अभी तो होबे किया है, सब है ये हैं। हमारे नेता तेजस्वी जी हम लोग के साथ हैं। देखे हैं कि माननीय विधायक जी को जब 47 में फंसाया गया था उस समय भी हमारे नेता तेजस्वी जी ने बयान दिया था और पूरी आरजेडी हमारे साथ थी और साथ है।
यानी अब क्लियर हो गया कि अब नीलम देवी चुनाव मैदान में आएंगे।
अब क्लियर का क्या है, वहाँ की जनता ही क्लियर की हुई है, मैंने नहीं क्लियर किया, वहाँ की जनता ने क्लियर किया है।